महत्वपूर्ण कमांड्स। सिलेक्शन। यदि आप चयन नहीं करना चाहते हैं तो Ctrl plus D ये बटन दबाएँ या फिर चयन मेन्यू से डीसिलेक्ट कमांड का चयन करें। या फिर यदि आपने गलती से चयन हटा दिया है तो रीसिलेक्ट इस कमांड का चयन करें। रीसाइज इमेज या फिर Transform Image. अगर हम किसी आकृति के आकार को बढ़ाना या घटाना चाहते हैं तो ट्रांसफॉर्म या फिर कंट्रोल प्लस टी इस शॉर्टकट की का उपयोग कर सकते हैं। आकृति के सिलेक्शन पॉइंटर को आकृति का आकार बढ़ाने या घटाने के लिए खींचा जा सकता है। यदि आप आकृति के कुछ हिस्से को झुका हुआ दिखाना चाहते हैं तो वॉर्प टूल का उपयोग करें। जब आप इस टूल का चयन करते हैं तो आप आकृति पर कुछ नोड्स देखेंगे। इन नोड्स को आकृति का आकार बदलने के लिए स्थानांतरित किया जा सकता है। यदि आप आकृति में कुछ और बदलाव करना चाहते हैं तो डीसॉर्ट, पर्सपेक्टिव, स्क्यू जैसे कई विकल्प उपलब्ध हैं। आइए देखते हैं कि इन कमांड्स का उपयोग कैसे किया जाता है। एक तस्वीर खोलें। इसके ऊपर के लेयर पर दूसरी तस्वीर की फ़ाइल चुनें। अब पहले लेयर पर केवल उस भाग का चयन करें जहाँ आप तस्वीर के पहले भाग को प्रदर्शित करना चाहते हैं। पॉलीगोनल लैसो टूल का उपयोग करके चयन करें। चयनित भाग में तस्वीर को फिट करने के लिए लेयर पैलेट से लेयर मास्क का उपयोग करें। तस्वीर अब चयनित भाग में फिट है, लेकिन तस्वीर का वो हिस्सा जिसमें हमें रुचि है दिखाई नहीं दे रहा है। इस भाग के दिखने के लिए लेयर और लेयर मास्क में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और फिर इसे अनलिंक करें। थंबनेल लेयर का चयन करें। अब तस्वीर आसानी से स्थानांतरित की जा सकती है। अपनी आवश्यकतानुसार इसे व्यवस्थित करें।
आप पाएँगे कि आपकी तस्वीर आपकी इच्छानुसार व्यवस्थित हो गई है। तस्वीर का समावेश। यदि आप किसी पेज पर कोई तस्वीर रखना चाहते हैं तो फ़ाइल मेन्यू से ओपन कमांड का उपयोग करें। तस्वीर के पाथ का चयन करें और ओपन पर क्लिक करें। यदि आप तस्वीर के केवल एक निश्चित भाग में रुचि रखते हैं तो सिलेक्शन टूल का उपयोग करके उस हिस्से का चयन करें और उसे वर्क एरिया में खींचें। जब हम वर्क एरिया में कोई तस्वीर जोड़ते हैं तो इसके लिए एक नया लेयर बन जाता है। अब तस्वीर को रीसाइज करते हैं। ऐसा करने के लिए एडिट मेन्यू से ट्रांसफॉर्म इस कमांड का चयन करें या फिर कंट्रोल प्लस टी ये बटन दबाएँ। आवश्यकतानुसार पेज पर अपनी तस्वीर व्यवस्थित करें और एंटर की दबाएँ या फिर ऑप्शन बार पर कमिट ट्रांसफॉर्म इस बटन पर क्लिक करें। रास्टराइजिंग इमेज। वेक्टर परत को रास्टराइज करने का अर्थ है इसे पिक्सल में परिवर्तित करना। लाइनों और सर्कुलर शेप्स का उपयोग करके वेक्टर लेयर ग्राफिक्स बनाए जाते हैं। इसके द्वारा चाहे आप तस्वीर की साइज़ जितनी भी बढ़ाएँ, उसकी स्पष्टता कम नहीं होती है। हालाँकि इसे एक कलात्मक प्रभाव देने के लिए आवश्यक है कि इसे रास्टराइज किया जाए, यानी कि पिक्सल में परिवर्तित कर दिया जाए। जब हम तस्वीर को ज़ूम करते हैं तो पिक्सल यानी कि तस्वीर में वर्ग के आकार के बिंदु साफ-साफ दिखाई देंगे।